अगली डेफिनेशन हमारे पास training data, testing data, features क्या होते हैं और मॉडल किस तरीके से बनते हैं, उन चार चीज़ों को हम देखने वाले हैं। मैं स्क्रीन पे जाता हूँ दोबारा और जो स्क्रीनशॉट है इसे आपके सामने ले आता हूँ। इससे आपको सीखना आसान हो जाता है कि चीज़ें किस डायरेक्शन में जा रही हैं। बस हम इसको थोड़ा सा डिफाइन करेंगे and then we will move forward. अच्छा जी, यहाँ पे आपके पास training data क्या होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि आप डेटा को डिवाइड करते हैं डिफरेंट, अ, हिस्सों में, तो उसमें से एक training data होता है, एक टेस्टिंग डेटा होता है। इन दोनों को हम समझते हैं। The data use to train the machine learning model, इसको हम बोलते हैं label data for supervise learning. ये जो होता है इसको training data बोलते हैं, ठीक है। A set of images of cats and dogs, each label with cats and dogs, इसको हम बोलते हैं training data. ये इमेज का डेटा भी हो सकता है, ये रेक्टेंगुलर डेटा भी हो सकता है, ये ऑडियो का भी हो सकता है, ये वीडियो का भी हो सकता है। यानी कि आप देख के पहले बताएं मशीन को कि क्या है। फिर टेस्टिंग डेटा क्या होगा, data use to evaluate the performance of a model after training, ठीक है। ये मैंने आपको पहले भी समझा दिया। ये मशीन को नहीं हम दिखाते, मशीन से छुपा के रखते हैं और फिर मशीन से पूछते हैं हाँ भी बताओ ये क्या है, ठीक है। उसको बोलते हैं टेस्टिंग डेटा। और फिर आता है जी features. Features क्या होते हैं? इंडिविजुअल मेजरेबल प्रॉपर्टीज और characteristics of a phenomena being observed used an input variable in a model. कौन से features होते हैं? जैसे मैंने आपको बताया था कि आप जो डेटा को इनपुट देते हैं और उसकी बेस पे जो आपने आउटपुट लेनी होती है डेटा से, इनको बोलते हैं features. ये होते हैं labels, यानी कि इनपुट जो डेटा हम देते हैं जिसकी बेस पे हमने अपने क्वेश्चन का आंसर निकालना होता है उसको हम बोलते हैं features. तो ये हुए labels. ये आपको दो कंफ्यूजन कभी नहीं होनी चाहिए कि इनपुट features क्या हैं और labels क्या हैं, ठीक है। अब इसके अलावा फॉर एग्जांपल हमारे पास एक मिसाल आती है कि जी in a data set of house pricing prediction feature might include square footage, number of bedrooms, age of the house. तो इसका मतलब ये हुआ, अगर आप एक एग्जाम्पल है कि आपने हाउस प्राइस प्रेडिक्ट करनी है एक सोसाइटी की हाउस प्राइस, तो आप क्या करते हैं, कुछ उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन लेंगे। ये नहीं लेंगे कि कितने घर बन गए, अ, अ, मस्जिद कितनी दूर है या हमारे पास, अ, दुकान बनी है कि नहीं। आप असल में हाउसेस की प्राइसेस लेंगे, यानी कि स्क्वायर फुट की या मरला की प्राइस क्या चल रही है वहाँ पे, और फी मरला की प्राइस के बाद आप चेक करेंगे कि इसका फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपके पास डेटा है कि 10 million, 15 million, 20 million, so on so forth. फिर आप देखते हैं कि कंस्ट्रक्शन के फ्लोर कितने हुए हैं, ठीक है। फिर आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं distance to mosque, distance to school, और फिर आप देख सकते हैं फ्रंट वाला है, नुक्कड़ वाला है या किस जगह वाला मकान है, नीचे कमर्शियल एरिया है या नहीं है, something like that. Then these are called features. जितने भी ज़्यादा हों उतने कम है। ऑन दी अदर साइड आपके पास हाउस प्राइस की प्रेडिक्शन आ जाएगी। So these are called actually features, और features जो हैं हमारे लिए डेटा को इंपॉर्टेंट बनाते हैं। फिर आता है हमारे पास नंबर फोर पे model. In machine learning a model refers to specific representation learn from the data. वही रिप्रेजेंटेशन जो मैंने पहले आपको लिख के दिखाई इस तरीके से, उसकी जो रिप्रेजेंटेशन है उस डेटा की, इसको हम बोलते हैं मॉडल। यानी कि जब आप डेटा को पैटर्न रन करते हैं यूजिंग डिफरेंट एल्गोरिथम्स, तो आपके पास एक मॉडल आ जाता है। इस मॉडल को आप फिर सेव करते हैं और फिर इसको डिप्लॉय करते हैं फॉर machine learning एप्स। ठीक है, सो ये जो मॉडल आप पैटर्न डेटा से लर्न कर रहे हैं ये आपकी फाइनल की है। ठीक है, जैसे चैट जीपीटी का मॉडल फोर है, वो बेसिकली एक इस तरीके से कोई इक्वेशन होगी या इस तरीके से डिफरेंट किस्म के आपके पास वेट्स और बाइसेस की बेस पे पूरे का पूरा मॉडल होगा। ठीक है, और न्यूरल नेटवर्क भी इसी के अंदर होता है। न्यूरल नेटवर्क जो हम पढ़ेंगे वो भी इसी के अंदर होगा, जो आइडेंटिफाई करता है इमेजेस को। अगर आप एक मॉडल ट्रेन कर लें तो न्यूरल नेटवर्क जो उसका होगा वो मॉडल होगा, which we can save and we can use later on. इस चीज़ को हम बोलते हैं जनाब मॉडल। तो हमने चार की टर्म्स यहाँ पे पढ़ी, training data, testing data, feature, model. ठीक है जी, labels भी यहाँ पे। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं।